एक एम बनाओ और बस उसकी तरफ बढ़ते जाओ। रोज मेहनत करना जरूरी है दोस्त, क्योंकि बगैर मेहनत के ना कुछ नहीं मिलता। शॉर्टकट, हाँ शॉर्टकट से क्या होता है कि आप शॉर्टकट से आप खुश हो जाएंगे थोड़े समय के लिए। याद रखना, शॉर्टकट कभी भी मंजिल तक नहीं पहुंचाता है। घूम फिर के आप फिर से हाईवे पे आ जाओगे, फिर बोलोगे कि टाइम वेस्ट हो गया। इसलिए वन सिंगल एम, रोज छोटी छोटी छोटे एम बनाओ। प्रॉब्लम यह कि एक ही दिन में आप कुछ नहीं बन सकते हो। लेजेंड्स, लेजेंड कोई पैदा नहीं होता है दोस्त। उसको बनने के लिए बहुत सिंपल सी बात है, nobody becomes the general within a day. There is a journey involved in that and you have to go through that journey. उस जर्नी की इज्जत होती है, तो अपनी खुद की इज्जत कीजिए, उस जर्नी की इज्जत कीजिए। और अगर सलाह चाहिए ना एम लेने के लिए, माँ बाप से बड़ा कोई नहीं, क्योंकि वो सिर्फ जिंदगी में ऐसे होते हैं जो आपसे बगैर स्वार्थ के जुड़े हुए हैं, जो आपसे कुछ नहीं चाहते हैं, सिर्फ ये चाहते हैं कि आप खुद की जिंदगी में बेहतर करें। उनके लिए कितना बेहतर करें, इससे उनको कुछ लेना देना नहीं। दूसरों से ज्यादा और दूसरों की बातों से ज्यादा, ये मेरी सलाह है, एक बड़ा भाई समझ ले, छोटा भाई समझ ले, जो भी समझ ले, अपने लक्ष्य पर खुद को भरोसा करना पड़ेगा और अपनी खुद की कॉन्शियंस होती है हमें, उसको समझना पड़ेगा। आगे बढ़िए, दूसरों से ज्यादा खुद पर भरोसा करना पड़ेगा। आपको अपने आप से ज्यादा कोई अच्छे से नहीं जानता है। आपके मां बाप और आप अपने आप को जानते हैं, आपको जानते हैं, उनसे डिस्कस कीजिए। और याद रखिए अपने पैशन को, आपको जिस चीज में मन लगता है ना, घर वालों से लड़ाई मत करो, कन्विंस करो, बात करो उनसे, क्योंकि जो पैशन है ना वो सिर्फ आप जानते हो। और अगर आप अपने घर वालों को कन्विंस नहीं कर पा रहे हो, आपके कन्विक्शन में कमी है, आप दुनिया को क्या कन्विंस करोगे फिर। इसलिए सब अगर अग्री होंगे, आप सेम पेज पर होगे, आपको मदद चाहिए, इमोशनल सपोर्ट चाहिए अपने घर वालों का, और वो मिलेगा। बस अपने पैशन को अपनी जिंदगी में बदलो। मुझे पता है इस चीज को, क्योंकि मैंने जितने लेजेंड से मिला हूं, सब में दो चीजें कॉमन थी। पहला, उन्हें हमेशा से वही बनना था, आज वो जहां पर हैं, उनने अपने रूट्स नहीं बदले। दूसरा, उन सब में एक चीज बहुत कॉमन थी, वो सभी बहुत डिसिप्लिन लोग थे और रोज रोजाना वो अपनी छोटी छोटी मेहनत करते थे उस लक्ष्य की तरफ बढ़ने के लिए। इसलिए ट्रेनिंग करना बहुत जरूरी है और स्टे फोकस। फोकस कैसे रहेंगे? सिंपल है, आंख बंद करके ध्यान करने से कुछ नहीं होता। बाबा बन जाओगे तिलक लगा के, सॉरी मैं किसी रिलीजन की बात नहीं कर रहा हूं, लेकिन पीर फकीर और बाबा बनने से कुछ नहीं होने वाला। या सिविलाइज हो, यहां पर हो, आपके मां बाप के साथ रहकर फोकस रहो ना। रोजाना आपको अपने आप के लिए आठ घंटे देना, बस इससे ज्यादा कुछ नहीं देना। सोचो, अपने आप को एनालिसिस करना पड़ेगा आपको, अपनी एनर्जी को चैनलाइज कीजिए, बस पैशन में लगाइए, फिर देखिए मजा क्या आता है। आप।